ब्रामन समाज के उपर तरह तरह की अभधर टिपड़ी लोग कर रहा है अपने जाद के निता बनने के चकर में कि हम आगे बढ़ जाएं हम आगे बढ़ जाएं हमें तरह साती हैं वैसे लोगों पर जो इस तरह के ओची हरकत करते हैं सबसे पहले तो इस टिपड़ी के भिशे में थोड़ा बहुत हम आप लोग से कह दें आप लोग पता भी होगा कि क्या टिपड़ी है छहूटा सा टिपड़ी यहीं है कि एक कविता है जो कविता का सिरसक का नाम है ठाकुर का कुऊंitter और वो कविता के लेखक हैं वो कविता जो लिखे हैं वालमिकी ओम प्रकास वालमिकी कविता के लेखक हैं स्री ओम प्रकास वालमिकी जो लिखे हैं बहुत पुराना कविता है बहुत पहले का लिखा हुआ है और उस कविता को सांसद मनो जहां जी ने राज सभा में सुना दि लेकिन वाइरल इधर करके लोग तमाम तरह के उन पर टिप्रा टिप्री कर रहे हैं तो हमें बस इतना आप लोग से कहना है कि जो भी बेक्ती टिप्री कर रहे हैं जिसमें सबसे अग्रणी है स्री आनंद मोहन जी हमें तरह साती आनन्द मोहन जी की बुधी की चारपार उनको तो हम बहुत अपने दिल से मानते थे बहुत अच्छा समझते थे लेकिन वो इतने ज्यादा अहंकारी हो जाएंगे यह हम जिन्दगी में भी नहीं सोचे हुए थे कि इस तरह से वो अहंकारी पूरुस हैं उनके तरह साती थी पहले आज का लाइब का मूख उद्देश स्रियानंद मोहन जी ही है अगर हमारा लाइब वो देखते हूं या आप हमारे तमाम मित्रों से रियागरफ करेंगे उनके पास हमारे लाइब जरूर आप पहुंचा दें उन्हों पता लग जाए कि धर्ती बीरों से खाली नहीं है धर्ती में बहुत बड़े बड़े बीर हैं बहुत बड़े बड़े लोग हैं वो इस तरह से ओची हरकत करके ब्रामर्वर किपणी करके अपनी राजनिती की रोटी सेकना चाहते हैं और एक बर्ग विश्यस का नेता बनना चाहते हैं क्या उस बर्ग में और पीछे करके चाहते हैं जी हम ब्रामळों का अप tu-साफ़ बोल करके हम निता बन जाएं आखे-फे ओटकर के और 14 निता लोगों को लग रहा है अब हम पीछे हो जाएगे अनद मुहन तो हमारे समाज के बहुत बड़ा नेता बन जायेगे हम पीछे हो जाएगे हम क्यों नहीं तिपड़ी करें थ देखते हुए दो नेता और हैं जो आज तक भी ब्रामणों के टिपड़ी हकिकत में ओलों नहीं किये थे लिकिन ओलों भी आप ब्रामणों पर टिपड़ी करना चालू कर दिया है डूट हुए जान करें करें आनंद मोहन आगे नो निकल जाए समाज का नेता न बन जाए और ह आप सुन लीजिए आपको अगर घमंड होगा कि हम बहुत बड़ा बीर हैं बहुत बड़ा बाहुंबली हैं तो दिमाग से उतार दीजिए अगर कोई ब्रामणों अपने पर आ जाएगा ना चाहा हम लोगे तो चिटकु में मसल देगा आपके जैसे अब्यक्ति को आप अह साल के बाद किस अपराद में छुड कर आए हुए है आप और छुड कर रहे हैं आपके अच्छे आच्रण देकर छोड़ा गया पता नहीं लालू जी या नितीज जी आप महांगर बंदन सरकार को आपका कौन सा आच्रण अच्छा लगा हमें समझ में नहीं आ रहा है आपक कर दिए अगर आप बोल रहे हैं ब्यक्तिकर तोट पर मौनो जहां जी के भी से में है कि मौनो जहां जी के चाचा जी फलाना थे आप उनको देखें हुए हैं अनन्द मोहन जी हम एक बात कहेंगे ब्यक्तिकर टिपड़ी करने से पहले अपने अंदर आप जहां कर देखिए तो आप अपने बाप और अपने माँ से पुछिए कि आपका साधी कौन कराया था आपके माँ पिता जी का साधी कौन कराया था कोई ब्रामन कराया था कि आपकी माँ भगा कर आपके पिता जी लाए थे आप लब मेरे आपके पिता जी किये थे कि साधी किये थे तो कोई ब् पिता जी का सुराद कोन कराया आपके पिता जी के सुराद कोई ब्रामनी कराया होगा आप दस बार उसके पर पर पड़े होगे तब जा करके आप ब्रामनों का प्मालित कर रहे हैं आपका साधी कोन कराया आपको बोलने के पहले सोचिए और आप एक कह रहे हैं मनोजा के पुछने वाला नहीं था आपका बेटा और आपका बेटा और आपकी पत्नी खा रहे थी रोड पर कोई राजनीत की दल पुछने वाला नहीं था आपका बेटा को आपके पत्नी को भाग मनाईये लालू पर साध्यादो जी को भाग मनाईये तेजस्वी जी को उन्होंने दो-दो टिकट आपके पत्नी को भी दिया और आपके बेटा को भी दिया और राजनीत में वो आपका ब अनंद मोहन जी अब आपके समाज के लोगों को हम बताना चाहते हैं गोपाल गंज को ज्यादा दूर नहीं है यहां से आनंद मोहन जी आपको भी याद होगा याद पार लिजे आप गोपाल गंज आप चुनाओ लड़ने आए थे उगाँ पाना खुनाओ में काली पांडे जी अपना उमीदवार खाला की थी मुना सिंग्जी को मुना सिंग जात के राजपूत थे दूसर जात नहीं थे और बहुत अज़िक्न प्रादियों ने मुना सिंग की हत्या कर दी एक दम चुनाव के पहले एक दिन दो दिन पहले मुना सिंग की हत्या हो गई बहुत लोग मरमात हुए बहुत लोग दुखी हुए और चुनाव जीत रहे थे फिर दुबाला हुआ बिधाम सिंग चुनाव इस्टार्ट हुआ गुसरा हुआ चुनाव का उस चुनाव में पुतुल देभी मुना सिंग पत्नी खड़ी हुई थी और आनंद मोहन जी जिस समाज की आप अगवाई करना चाह रहे हैं उस समाज के लोग इबात भूले नहीं ह कि आप सहरसाज सिवहर से आकर के पुतुल देभी का हराने का काम किया है अपने निर्दलिये चुनाव नड़े को पालगंस है और आप पुतुल देभी को हरा दिये आप याद पारिये आपकी माई आई थी परचार करने के लिए हमें इसा बात नहीं कहना चाहिए और समाज का कितना बड़ा मान सिंग है कितना बड़ा जैचान अपने समाज का है आप अपने समाज के लोगों का कितना अहित किया है यह हम बताना चाहते हैं आपने क्या किया वहां पर निर्दलिये चुनाव लड़े आपकी मां आई थी परचार करने और अपना आचरा ब्राम हुआ कि मा रो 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 का आप से लिए भोट मांग रही थी कितना भी काली पांडे जी है सारे लोग समझाए एक ठाकुर समाज एक रातूर समाज की बिद्वा है पुतुल देवी इसको चुनाव जितने दिजी आनंद मोहन जी आप जाईए मत चुनाव लड़िए लेकिन आप अहंकारी आनंद मोहन आनंद मोहन तो कहेंगे नहीं आपको आपको तो भसमासुर आंकारी मोहन आप चुनाव लड़े और पुतुल देवी को आपने हरा दिया और आप चुनाव लड़े आप जीते हैं न पुतुल देवी जीती तिसरा कोईचन डेट महां जीत गिया आप अहंकारी आनंद मोहन है उन्हीं आहंकारी भास्मासुर मोहन है आप और आज आप ब्रामणों के बिशे में टिप्री कर रहे हैं करें ब्रामण मंदिर चोड़ दें मंदिर तरह बाबुजी के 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 अज बिहार में सारा लोग थूथू कर रहा है आपके उपर आप चाहते हैं कि राजपूत ब्रामडों को बाढ़ दें राजपूत ब्रामडों को बाढ़ करके आप अपना नेता बनना चाहते हैं पूरे बिहार का MP अकेले बन जाईएगा सिवान गुपाल गजपूत ब्रामाराजगर सबस्का MP आप भी बनियेगा अकेले आपकी पत्रिया आपका बेटा उससमाज में और कोई नहीं है सिवान में बावुद सायप नहीं है लोग गुपाल में नहीं है महाराजगर गणने छापूत ब्राम्ण फूरे पढ़ने हैं य जहां जी इप पांच्छो दिन पहले एक कविता हो आज जब लालू जी तारा सब हेट ना कोई ले है अनान्द मोहन जी तो सौती के खिस कठोती पर बबे जी तरह सस्ता मिल लहां दिमाग से बात अब निकाल दा प्हल का पंड़ि जी लो बालो तार्जीमिदारी चल था रगरा ज़ोईबा मिसा ज़ोईबा तू सो जबार समाज के बाद करौो पुरे समाज के टार्गेट मत करौ ऐ अब मनो जहां के बात जहां तो कर ही गई मुझा जहाजी कोनों अपना तरब से पढ़ले बढ़े उक्विता लिखलबा अभी हम भी कह रहें ब्रामर बाधाता आईए और तुहुं कहां ब्रामर बाधाता आईए इमें कौन ब्रामर का अपमान हो गई अधाकूर तो दूएगो बटले बढ़े बिखारू ठाकूर तार डिखता है ये लुक टर पोछाविसी छोटी जैता है के अतु तु आतू ब्रामर मानगों अधाला ईग्ताविसार् आप 95-95 वाले दसक में याद है ना बीपीपा बना करके आप किसको फाइदा पहुंचा है याद है कि नहीं आपको अब सबना भोड को चाहते हैं कि बढ़ जाए राध्पूत ब्रामणों का कद्र करना छोड़ दे और ब्रामण राध्पूत का इजद करना छोड़ दे यहीं लोग उयाता है कि हमारा अब राध्पूत के ने तई अच्छी ना जाई तब हम दुगा पंडी जी लोग के गरिया दी का आप लोगी इनके चकर में पड़े हैं आप लोग क्या पड़े हुए हैं कि अनंद मोहन का तेश कुर्व भीला हो गया है और एक पागल कहिए अंका से बड़ा कमजोड दिखाए दिया और आपका एक बयान देखें हैं आप बोले हैं कि हम राते सदन में जीव खीच लेते हैं बातारा इमद कुन परावन के जीव खीच के देखावा ना तार जीव होगा कि चले के बाद से दातवा बाद तो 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 पंडी जी लोग पुरान का जूग निखे रोई गई हां जो तार बहु जादा तू अपना के कोन पंडी जीव खीच के देखा ना तू काम उनों जाके जीव खीच सदन में जाएका मुका मिली जाएको कोन जीदकी में सदन में भाग मना वना कि सदन में तार बेटा चल गिल बैटे वह अग बीए राजपूत के ठता बना तरह का चाहता तरह पुरय राजपूते भाग में पूढ भुड़े दिले दिले तुव पुरा पीहार से के लिएंपी बनजी बईव का न आ करेह और राजपूत भाग में का करि शूग जय हम जीव खीच लेब एतना त हरा हिकमत कर जाओं त में रारू तारा जमना दुवारी ना जाएके तावना दुवारी जाएके मूरी ते कत्रा लियो अच्छुड कई लेका बाद से तरह बड़ा बोली निकला रागो कि अनुवांजी सुधार लाओ अपना में अज सम्झा धर्ती बहुत आगे भी या तुहीं योगो बीड़ धर्ती में पैदा निकल ले तारा से बढ़का बढ़का बीड़ धर्ती पैदा लेले बाख तो ब्राहुनों कितना कॉम्जूर बूजगी बढ़ हो कि कोहातर कि ब्रामणों दुखोंजी छोड़ देव तो दुखा निकाल देव तो दुखा लो छोड़ देव एक बातर पता भना ब्रामण जिन्द्गी भर अपने तपस्या किया अपने कुरवानी दिया और राजपुत समाज के लोगों के गधी पर बिठाया राजपुत को राजा बन उतना त्यागी आप ब्रामण को नहीं कम समझें आप उतना बढ़ा त्यागी ब्रामण है कोई राजपूत का सुने है आग सथ जो ब्रामण को गदी पर बिठाया हो कोई राजपूत आप हमें बता दीजिए इस बात को सास्त्र बेब पुरार सब देखिए हमेशा ब्राम्हन राजपुत को गद्धी पर बिठाया है अपने पूरोही दुन कर रहा है राजपुत उसी में खुस रहता है सुने अदुरौनाचार्ज को न अपना जान कुर्बान कर दिये माभारत की लडाई में ब्राम्हन बहुत त्यागी होता है हमेशा राजपुतों का सम्मान दिया है हमेशा राजपुतों का भला चाहा है और उनके भलाई के लिए कलब एक बार उनका काट लिए दुरौनाचार जी पढ़े हैं किताब की नहीं पढ़े हैं और आप बोल रहे हैं अनन्द मुहान पढ़े लिखे हैं किसी से लिखवाए हैं कि पढ़े हैं लिखे हैं आप आप कहते हैं कि ब्रामोर लो बैकवार्ड फरवारा क्या नाम है हर जोना इस सब बनाया है जात बात बनाया है अनन्द मुहान आपको ग्यान के लिए हम बता दें मनु इस्विरती पता है कौन लिखा है ब्राम्रों के लिखावा नहीं मनुसृति में अज राम्र को लोग राम नहीं पूछता किरिष्चन करें को रहाज को अज investigating कि भलाई चाहा है और अगर दे चोदो बरिस पंद्रों बरिस जेल के बाद से बोजो लगी पंड़ीजी लो डेरा जाई लो होस में रहा आच्छा भंग से बात करा पूरे ब्रामर समुदाय पर भासंद यल कम करा आके जब भाजा तरह अपना लाई को ना अपना मेरारूं के सामने गम बढ़का मरद होई का मरद होगा तू का जेल में का करेगो लाजादी के लड़ा लड़ा छुट के आई बढ़ा घर तरह ब्योत बता लड़ा ना आके यहने का और सके नहीं हो अज सब अपना जाग रहेंगे समाच के लोग से कहेंगे कि आपला अना आलोब महम को क्यों है जो पड़े हों ह को मैश रहें हैं समाज में एक साथ मेल कर रहे हुए हैं अप पास दिन गवारो द्युवा अभी लागुजी नहीं भैट किये मिट चथ़ पंडी यह का दोस मऺद हो है तु आपन देखा कि तरका युजद मा लालू जी के परिवार में कि गोईले 15 मिनट गारी पर बाहर खाला रोलाओकर अबादो लालू जी तरह से भेटना कोईले तरह तो चुलू बर पानी में डूम मरें के चाहिए अपने का बढ़का बिहार के राजपूत के नेता बना तर अल्लालू जी तरह से भेटना कोईले दुद्कार के दुवार पर से लटा देले अमू बना के तु चली यहीला चली तो सोथी के किसकट होती पर तू निकाला तरव पंड़ी जीलो पर पंड़ी जीलो पर खिस निकाला तरव कम चाहिए तू आपने खाति खाता खोड़ना तरह एक छोटा का ब्रामन का लड़का भी अगर अपने पराज आएगा ना तार नामो निसान मेटी जए तार नामो लेवे अलाक्य होनारी तुनीचीत लिखा लिए जैना तुल्टा सिदा बतिया वतर लोग के सब तार पतन हो जे खताम पतन हो जे बहुत राज पतन हो गई जे ब्रामनों के अपमानित कलता तार को राजे निखे बीच में खतम होगर लानू बीच में जो नामो लेट लानू परिबार से लोग दूरिये बना लेगा ला अला अब यो तार जोन लचन भा जोन रोहन भा ज अनन्द मोहन जी तारा कर चोड़ावे खातिर तार मेरा रू कितना देवकी घुमल बढ़ी पता लगा भौ बता दियें वे तारक है कितना बार आंचरा थे लहां यह लालू जी निती जी किया लालू जी अंत्तर रियाई हो गई अर रियाई हो गई अंडी गुंधी जी तारा तारा का पंडिलो तो बतेवे करी कि चुनाओं में का होला का जारा तार जमाना जब तो ना होगा तो फिर बात का अगर सो भाग से कोई ओ लोड़ वेला तो सीवान को पाल गर से कोई सीवान को